सौ चूहे मार के। एक थी बिल्ली। वह रोज़ाना एक मुल्ला के घर में घुसती और मटकी में रखा घी चाट जाती। एक दिन मुल्ला जी चोर को पकड़ने के लिए किवाड़ के पीछे छिपकर खड़े हो गए। तभी बिल्ली खिड़की के रास्ते आकर मटकी में से घी चाटने लगी। तुरंत मुल्ला जी ने डंडा उठाया और उसे मारने दौड़े। बिल्ली का सिर मटकी में था। वह घबराकर भागी, दौड़ती हुई एक खंबे से जा टकराई। मटकी फूट गई, लेकिन उसका कंठा बिल्ली के गले में ही रह गया। बिल्ली गले में कंठा लिए आगे बढ़ी। रास्ते में उसे एक कबूतर मिला। कबूतर ने पूछा, बिल्ली मौसी बिल्ली मौसी, कहाँ चली? बिल्ली बोली, तीर्थ करने। कबूतर ने पूछा, गले में यह क्या पहना है? बिल्ली ने जवाब दिया, यह कंठा है, मुझे मेरे गुरुजी ने दिया है। कबूतर ने पूछा, क्या मैं भी आपके साथ चल सकता हूँ? बिल्ली ने कहा, ज़रूर चलो। अब कबूतर ने धीरे से पूछ लिया, मौसी, आप मुझे मारकर खा तो नहीं जाओगी? बिल्ली बोली, राम राम, मैं सन्यासिन हूँ, तीर्थ करने जा रही हूँ, तुम्हें कैसे मार सकती हूँ? कबूतर को तसल्ली हो गई, वह बिल्ली के साथ चल पड़ा। रास्ते में उन्हें चूहा मिला। उसने भी बिल्ली से वही पूछा जो कबूतर ने पूछा। बिल्ली बोली, मैं तो शाकाहारी हूँ, सिर्फ़ घास फूस खाती हूँ और प्रभु के गुण गाती हूँ। यह सुनकर चूहा भी बिल्ली के साथ चल दिया। आगे चलने पर उन्हें एक मोर मिला। मोर ने भी बिल्ली से वही प्रश्न पूछे जो चूहे ने पूछे थे। बिल्ली ने कहा, मैं तो राम की भक्त हूँ। इस प्रकार कबूतर और चूहे की तरह अब मोर भी बिल्ली के साथ चल दिया। चलते चलते वे सब एक मंदिर के पास पहुँचे। शाम ढल चुकी थी, इसलिए सब मंदिर में ही ठहर गए। कबूतर, मोर और चूहा तो रास्ते में ही दाना चुगते खाते आए थे, लेकिन बिल्ली भूखी रही थी, क्योंकि उसने सन्यासिनी का चोला पहन रखा था। वह तो मौके की तलाश में थी। उसने पहली चाल चली। उसने अपने साथियों से कहा, तुम सब मंदिर में सो जाओ, मैं बाहर पहरा दूँगी।
आधी रात हो चुकी थी जब वह दबे पांव अंदर आई तो क्या देखा, सब जाग रहे थे। सबके मन में थोड़ा डर पहले से ही था। अब बिल्ली क्या करती? उसने चाल बदली और कड़क कर कबूतर से कहा, तुम दीदे किसे दिखा रहे हो? कबूतर घबरा कर बोला, किसी को नहीं बिल्ली मौसी, ये दीदे तो यूं ही खुले हैं। फिर बिल्ली ने कड़क कर मोर को डांटा, तुमने सिर पर यह कलगी किस लिए लगाई है? मोर भी घबरा कर बोला, मैंने नहीं लगाई बिल्ली मौसी, यह तो अपने आप ही निकल आई है। अब बारी चूहे की थी। बिल्ली गरजी, तुम किसे देखकर मूछे पर ताव दे रहे हो? सीना चौड़ा करके चूहा गरजा, सौ चूहे मारकर बनी ढोंगी सन्यासिन को देख मैं ठेंगा भी दिखा रहा हूं। यह सुनकर बिल्ली आग बबूला हो उठी। जैसे ही वह चूहे को मारने के लिए लपकी कि चूहा बिल में घुस गया। कबूतर उड़कर छत पर जा बैठा और मोर बाहर भाग गया। भूखी प्यासी बिल्ली हाथ मलती रह गई। उसकी चालाकी पकड़ी गई। समझदार लोग सोच समझकर दोस्ती करते हैं। किसी की बात पर तुरंत विश्वास कर लेना ठीक नहीं। बनावटी रूप दिखाकर ठगने वाले लोगों की पोल एक दिन खुल ही जाती है।